नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल मनोहर कुमार पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे gitti balu का दाम कैसे निकालते हैं। अगर आपको gitti balu का दाम निकालने नहीं आता है तो इस वीडियो का आप पूरा देखिए, आज के बाद आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगा। देखिए, ये ट्रक है, इस ट्रक पे आप बालू मंगाएं या गिट्टी मंगाएं, ठीक है। अब मंगा तो लिए, लेकिन इस ट्रक में कितना बालू है और जो ट्रक बालू है उसका दाम कितना है वो कैसे निकालिएगा। और इसी चीज़ को निकाल कर आपको हम बताएंगे कि ट्रक में अगर gitti balu मंगा रहे हैं तो उसको कैसे आप कितना बालू है वो निकालना है और कितना बालू का दाम होगा वो निकाल कर आपको हम बताएंगे। तो चलिए चालू करते हैं। मान लीजिए ट्रक है तो ट्रक का जो लंबाई हो गया, जो ट्रक का जो लंबाई है ई यही लंबाई है, है ना, लंबाई ये आपका हो गया बारह फीट, बारह फीट पाँच इंच, ठीक है। जो देखिए एक लाइन ऊपर है ना, ये फीट में कहलाता है, और जो डबल लाइन वहाँ पर है ये इंच में कहलाता है, ठीक है। अब देखिए, अब मान लीजिए ये जो चौड़ाई है, जो ट्रक का जो देखिएगा चौड़ाई भी तो होता है ना, ये चौड़ाई, चौड़ाई है ये, तो ये चौड़ाई जो मान लेते हैं हम कि नौ फीट तीन इंच है, नौ फीट तीन इंच। और ये जो हाइट है ये ट्रक का, ये हाइट है, ये हाइट तो भी, हाइट भी तो है इसका, तो इसका जो हाइट है ट्रक का ये आपका हो गया सात फीट दो इंच है यहाँ पर। अब देखिए लंबाई बारह फीट पाँच इंच हो गया, चौड़ाई नौ फीट तीन इंच हो गया, और जो इसका हाइट है, ऊंचाई है सात फीट दो इंच है, है इसका। तो इस तीनों को गुना करिएगा आप तो इसका हमको आयतन निकल जाएगा, वॉल्यूम निकल जाएगा, ठीक है, ठीक है। जैसे ही इसका वॉल्यूम निकलेगा, जैसे ही इसका आप आयतन निकाल लेते हैं तो इस ट्रक के अंदर कितना बालू है वो आपको पता चल जाएगा। चलिए बताते हैं आपको निकाल कर। ये ट्रक का जो डायमेंशन है, ट्रक का जो डायमेंशन था कितना था, ये लंबाई था आपका बारह फीट पाँच इंच और आपका चौड़ाई था नौ फीट तीन इंच और आपका जो हाइट था ट्रक का वो है सात फीट दो इंच, इतना था। अब देखिए, अब तीनों को आप गुना कर दीजिए वॉल्यूम निकालने के लिए, मतलब कि आयतन। आयतन कैसे निकलता है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, ऐसे ही ना निकालते हैं। तो इसको आप गुना करिए, कितना है बारह फीट पाँच इंच गुने नौ फीट तीन इंच गुने सात फीट दो इंच हो गया। तो अब देखिए यहाँ पर, यहाँ फीट में है और यहाँ इंच में है, तो बारह फीट पाँच इंच गुने नौ फीट तीन इंच, इसको गुना कैसे करिएगा, अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या करना है हमको, जो बारह फीट है ना, बारह फीट को उसको हम सबको इंची में कन्वर्ट कर देते हैं। जितना भी फीट दिया गया हुआ है उसको हम इंची में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको ऐसे नहीं कर सकते हैं आपकी बारह पॉइंट पाँच गुने नौ पॉइंट तीन, अगर ऐसे करिएगा गुना तो गलत हो जाएगा, ऐसे गुना नहीं होगा। गुना कैसे करना है हमको, देखिए बारह फीट पाँच इंच है ना, तो इस बारह फीट को आप पाँच इंच में इंची में कन्वर्ट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, एक फीट जो होता है कितना होता है, एक फीट बराबर बारह इंच है, बारह इंच होता है। तो यहाँ पर कितना है, बारह फीट है, है ना, बारह फीट है, बारह फीट है। तो बारह को अगर गुना करिएगा बारह से कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस इंची हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस इंच। और यहाँ पर कितना है, पाँच इंच है, तो इसको इसमें जोड़ दीजिए प्लस पाँच इंच, तो कितना हो जाएगा, एक सौ उनचास इंची हो जाएगा। बात समझे। इसी तरह यहाँ भी है नौ फीट तीन इंच, तो नौ फीट को आप इंची में कन्वर्ट कर दीजिए, तो नौ फीट कितना है, तो नौ फीट है यहाँ पर, तो इसको कीजिए कन्वर्ट, तो नौ गुने बारह कितना हो जाएगा, बारह नमा एक सौ आठ हो गया। अब प्लस में कितना है, तीन इंची है, तीन इंची है, कितना हो जाएगा, एक सौ ग्यारह इंच है। इसी तरह सात फीट दो इंच करिए, सात फीट को भी आप कन्वर्ट कीजिएगा तो सात गुने बारह, बारह से चौरासी इंच प्लस कितना है, दो इंच, कितना हो जाएगा, चौरासी प्लस दो छियासी इंच हो गया, इतना हो गया। अब देखिए इस सब को आप गुना कर दीजिए यहाँ पर, एक सौ उनचास गुने एक सौ ग्यारह गुने छियासी हो गया। अब इसको गुना करिएगा आप तो आपको आएगा चौदह लाख बाईस हज़ार तीन सौ चौवन, आपको इतना आएगा, है ना, इतना आएगा। अच्छा, इसमें अब आप सत्रह सौ अट्ठाईस से भाग दे दीजिए, सत्रह सौ अट्ठाईस से भाग दे दीजिए। अब सत्रह सौ अट्ठाईस, अब सत्रह सौ अट्ठाईस से भाग क्यों दे रहे हैं, तो कारण ये है कि यहाँ इंची में ना है, यहाँ पर इंची में है, यहाँ भी इंची में है, यहाँ भी इंची में है। तो अगर हम इसको फिर से फीट में हमको निकालना है आप जब बालू खरीदते हैं तो कैसे खरीदते हैं, CFT में, मतलब क्यूबिक फीट में खरीदते हैं। तो अगर उसको फिर से आपको लाना है फीट में तो यहाँ से करिएगा गुना बारह भाग दीजिएगा, फिर यहाँ भाग दीजिएगा, फिर यहाँ भाग दीजिएगा, तब ना आएगा आपको फीट में। तो बारह बारह एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस गुने बारह कितना होगा, सत्रह सौ अट्ठाईस हो जाएगा। बात समझे? तो जैसे यहाँ भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका, आठ सौ तेईस point one two one C F T, मतलब क्यूबिक फीट। इसको ऐसे ही लिख सकते हैं आप कि फीट क्यूब। तो इस क्यूब को आप यहाँ ला दीजिए क्यूब फीट, है ना, आठ सौ तेईस point one two one cube feet, इतना हो गया। तो आपके जो ट्रक में जो बालू है आठ सौ तेईस पॉइंट एक दो एक क्यूबिक फीट बालू है। अच्छा, अब देखिए जब आप बालू खरीदने जाते हैं तो बोलता है कैसे CFT है, तो सा एक CFT का दाम कितना होता है आपका, मान लीजिए साठ रुपया है, एक CFT का दाम कितना है, साठ रुपया आप खरीदते हैं। तो यहाँ पर कितना है, आठ सौ तेईस पॉइंट एक दो एक CFT है। तो इस आठ सौ तेईस पॉइंट एक दो एक में गुना कर दीजिए साठ से, तो आपका आ जाएगा आंसर उनचास हज़ार तीन सौ सत्तासी पॉइंट छब्बीस रुपया आपका आएगा। तो आप उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।